नमस्कार इंडियानियू 64 पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वक्त की बड़ी ख़वर अलवर से है। अलवर के बड़ोदा मेल में टैपू के पलटने से बहुत बड़ा हास्सा हो गया। बड़ोदा में टैपू पलटने से टैपू में सबार एक ब्यक्ति की मौत हो गई। जबकि आदा दरजन से अधिक लोग घायल हो गए। इस मामले की सूचना मिलते ही बड़ोदा में प्थाना पुलिस के मौके पर पहुँची सभी घायलों को राजित गांदी सामाने अस्प ने बताये कि सभी लोग जेतो फरिद कोट पंजाब के रहने वाले हैं यह सभी लोग जेतो पंजाब से बीच गाओं लच्मणगर महराज के दर्सन करने जा रहे थे तब ही सीतल की नदी के पास एक टेंबू एनियन होकर प्लट गया जिसमें जेतो फरीद कोट पंजाब करहने वाले मान सिंग खटिक की मौत हो गई वहीं रमिश, रोहित, कस्मीर, मंगत राम, अजीद और साहिद कुमार का ट्रोमा सेंटर में उपचार चल रहा है मतक के परीजनों को सूतना दे गई, परीजनों के आने के बाद ही मतक का पोस्ट माटम कराया जाएगा तो सीतल की नदी के पास जैसे ही इनके टंपू उतरने लगे तो टंपू को अनबैलेंस हो गया और अन्बैलेंस होने के बाद ये लोग उस से गिर गए और दुगटना में गाहिल हो गए जिनमें एक व्यक्ति मारा है छे व्यक्ति गाहिल हो गए और एक व्यक्ति मर चुका है जिसका नाम है मानशिंग कौत्र रतिराम जाती खटीक उम्र 63 साल निवासी जैतो अमबेड कर नकर जैतो थाना जैतो जिला फरीद कोट फंजाब के रहने हो लें सार गाहिलों के नाम सर लिखती है मैंने और गाहिलों में है नाम है एक का नाम रमेश है रोहित है कस्मीर है मंगतराम है अजीद है और साहीद पमार है परिवार तो निवीपल के एक गाउं के रहने वाले है अब इनके परीजन आये जो मरा है मिरतक का परीजन आ रहा है उसके बाद आने के बाद पोस्टमार्टम होगा डोक्टर साब को तेरीड दीजी और उसके बाद पोस्टमार्टम करा जाए सर मैं इलियास यह साही थाना बढ़ो